रोज सुबा उठते ही करें ये नौ काम, खुल जाएगी सोई हुई किस्मत नमबर एक, सुबा उठते ही सबसे पहले अपनी हथेलियों को देखते हुए भगवान का स्मरण करे माना जाता है व्यक्ति के हाथों में ब्रह्मा वे सरस्वती के साथ साथ मा लक्षमी का वास होता है ऐसा करने से आपका दिन अच्छा जाएगा नमबर दो, सुबा उठने के बाद धर्ती मा को छू कर प्रणाम करें शास्त्रों के मताविक धर्ती मा भी माता के समान होती है नमबर तीन, यदि आप पूजा पाट करते हैं तो शौचादी से मुक्त के बाद ये कारे करें या प्रातना करें या भजन सुनें नमबर चार, तुलसी के पौधे में मा लक्षमी का वास होता है इसलिए रोजाना तुलसी के पौधे की पूजा जरूर करनी चाहिए इसके साथ ही तुलसी के पौधे से थोड़ी सी मिट्टी लेकर रोजाना तिलग जरूर लगाएं इससे आपके हर काम सिद्ध होंगे शास्त्रों में जिक्र किया गया है कि सूर्य दे से पहले उठना बहुत शुब होता है इसके साथ ही स्नान आदी करने के साथ फगवान सूर्य को तांबे के लोटे से जल का अर्ग देना चाहिए इससे हर काम में सफलता मिलेगी और कुंडली में सूर्य ग्रह मजबूत होगा नंबर च्छे, रोजाना लक्ष्मी स्त्रोत और कनगधारा स्त्रोत का पार्ट करना चाहिए इससे मा लक्ष्मी प्रसन होती हैं जिससे घर में कभी भी धन धानने की कमी नहीं रहती है 7. माननेता है रोजाना शिवलिंग में जलाभिशेक या फिर दूद से अभिशेक करने से व्यक्ति को जरूर लाब की प्राप्ती होती है 8. सुबा उठकर घर में या दफतर जाकर लोगों से कठोर भाशा में बात ना करें आपको अच्छे शब्दों का उप्योग करना चाहिए 9. आप सुबा उठते ही जगडे नहीं यदि आप ऐसा करते हैं तो जिन्दिगी में कभी भी बेहतर की आशा मत कीजिए दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें आपका बहुत बहुत धन्यवाद